श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि 10 नवंबर को आंवला नवमी का बहुत ही प्यारा सा दिन है। ये वही दिन है जिस दिन हम सभी लोगों को हरिहर महादेव का तो उपाय करना ही करना होता है, साथ ही साथ हरिहर महादेव का ये दीपक भी हम सभी को आज रात में प्रज्वलित ज़रूर करना होता है। बहुत ही स्पेशल सी वीडियो है, बहुत ही प्यारा सा उपाय है जिससे आपकी जो भी बरसों पुरानी मनोकामना होगी वो सारी इच्छा हरिहर महादेव पूरी ज़रूर करेंगे, ठीक है ना। अब यहाँ पे हरिहर महादेव को पहले आप समझ लो। देखो, आंवला नवमी का जो दिन होता है वो किसको समर्पित है? भगवान हरि को, है ना। और इस दिन हम भगवान हरि और भगवान शंकर का क्या करा रहे हैं? मिलन करा दे रहे हैं। आइए कराते हैं, बहुत स्पेशल सी वीडियो है, पहले समझो कि कराना कैसे है। देखो, इस उपाय के लिए हमें दो दीपक की जरूरत पड़ेगी। कितने दीपक लेना है आपको? दो दीपक लेनी है। जो दोनों दीपक लोगे, आप चाहो तो नए ले सकते हो, आप चाहो तो पुराने दीपक जो आपने इस्तेमाल किया है उसको भी लगा सकते हो, ठीक है ना। क्या करना है, जो दोनों दिए आप लोग को लगाने हैं वो दो के दोनों दीपक में क्या डालोगे? आपको घी डालना है। ध्यान रखिएगा, घी कौन सा होगा? गौ माता का। अब ये दोनों दीपक आपको अलग-अलग जलाने होंगे, मेरी बात समझिएगा। देखो, जो दोनों, पहला दीपक जो आपको लगाना है वो आपको लंबी बत्ती का लगाना है और जो दूसरा दीपक आपको लगाना है वो गोल बत्ती का लगाना है। ऐसा क्यों करना है पहले समझो। जो लंबी बत्ती का दिया होगा उस लंबी बत्ती के दिए को लेकर के कहाँ पे जाओगे? आपके घर के अंदर जो भी आंवले का पेड़ हो या फिर घर के बाहर जो बड़ा सा पेड़ हो, छोटा सा पेड़ हो, आंवले का हो, आपके आसपास पड़ोसी के यहाँ लगा हुआ हो, वहां पे भी जला सकते हो, ठीक है ना। जाना और उसके बाद में उस दीपक में लंबी बत्ती का दिया आपको प्रज्वलित करना, ठीक है ना। पहला दीपक किसका हो गया? भगवान हरि के लिए हो गया, क्योंकि जब हम लंबी बत्ती का दिया माँ लक्ष्मी के लिए लगाते हैं तो इससे कौन खुश होंगे? भगवान हरि खुश होंगे। तो हमने यह दीपक किसके लिए लगा दिया? भगवान हरि के लिए, यानी कि भगवान नारायण के लिए। अब जो दूसरा दीपक आपको लगाना है आपके घर के अंदर, अब वो दूसरा दीपक घर के बाहर नहीं लगाना है, वो जो दूसरा दिया आपको लगाना है आपके ही घर के अंदर जो महादेव का शिवलिंग हो, उन महादेव के शिवलिंग के पास में आपको लेके जाना है उस दीपक को। लेकिन यहाँ पे जो आप उस दीपक को प्रज्वलित करोगे वो बत्ती कौन सी होगी? गोल बत्ती का दिया यहाँ पे आपको जलाना होगा। इससे क्या होता है, भगवान हरि तो खुश हो ही रहे हैं, साथ ही साथ आपने भगवान हर यानी कि महादेव को भी खुश कर दिया। तो इस दीपक को हम लोग क्या बोलते हैं? हरि हर दीपक के नाम से बोला जाता है। और जो भी व्यक्ति आंवला नवमी पे इस दीपक को प्रज्वलित करता है, जलाता है, उनके घर में कभी भी धन संपदा की कमी नहीं होती है। जो भी कमियां होती हैं महादेव उसको पूरी जरूर करते। अब यहां पे एक चीज का और ध्यान रखेंगे, देखो, जो मैंने आपको पहला दीपक बताया ना, दीपक के नीचे कुछ ना कुछ रखा ज़रूर जाता है। तो जो दीपक आंवले पेड़ के नीचे आप जलाओगे उसके नीचे आंवले पेड़ की ही मिट्टी रख देना। और जो दीपक महादेव के शिवलिंग के पास में लगा रहे हो अपने घर पे, तो उस दीपक के नीचे चाहे तो चावल का दाना रख सकते हो या फिर घर में आपके काला तिल भी होगा, उस काले तिल को भी रख सकते हो। जो भी व्यक्ति इस उपाय को कर लेता है उनके घर में कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होती, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। अब आंवले पेड़ के नीचे जा ही रहे हो तो दूसरा उपाय भी वहीं कर लेना, बार-बार जाने की ज़रूरत नहीं है। वो हमें करना है काली मिर्च के साथ में। देखो, आज के टाइम पे ऐसा बहुत सारे जगहों पे होता है कि घर में लोगों की नज़र बहुत लगती है ना, चाहे वो नज़र लग रही हो घर में आपके, या फिर घर में कोई भी ऐसे इंसान है जो बीमार बहुत ज़्यादा पड़ रहे हों, या फिर आपके घर में बहुत ज़्यादा क्लेश हो रहा है, किसी भी प्रकार से समस्याएं चल रही हैं, आप इस उपाय को करेंगे ना। इसके लिए आपको लेने हैं 11 काली मिर्च, गिन करके। जो काली मिर्च होती है ना उसको पीसना नहीं है, 11 काली मिर्च खड़ी वाली लेना। जो व्यक्ति घर में गुस्सा कर रहा है, जो व्यक्ति घर में आपके बीमार रहता है, या फिर जिस भी व्यक्ति को घर में आपके टेंशन रहती है, उस व्यक्ति के ऊपर से आपको क्या करना है, इस काले मिर्च को घुमा लेना है। कितनी बार घुमाओगे? 11 बार घुमाएंगे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, जिस दिशा में घड़ी घूमती है, ठीक है ना। मेरी बात समझ में आ रही क्या? घुमा लिया और घुमाने के बाद में फिर इसी काली मिर्च को लेकर के जाओगे जब उपाय करने के लिए आंवले पेड़ की जड़ के पास में, तो वहां पे भी आपको क्या करना है, उसी काली मिर्च को आंवले पेड़ के पास में फेंक करके चले आना है। इस उपाय को करने से जिस भी व्यक्ति को नज़र, टोने टोटके हाय लगते होंगे, वो समस्या उनकी खत्म जरूर होगी। अब यहाँ पे कुछ नियम आपको फॉलो करने हैं। मैंने आपको बताया था कि आंवले पेड़ के नीचे जाकर के आंवला नवमी के दिन दो काम जरूर करना, ठीक है ना। वो दो काम पहले सुन लो, फिर इस काली मिर्च वाले उपाय में थोड़ी सी चीजें और जोड़नी है, बता रहा हूं। देखो, पहला काम तो आप सभी को करना है, अभी पहले ही बताया था, फिर समझा रहा हूं। पहला काम जरूर करना है, आंवले पेड़ के नीचे जब जाना, वहां पे बहुत सारे लोग उपाय कर रहे होंगे, आप अपने साथ मार्केट से खरीद करके या फिर कहीं से भी लेकर के आंवला ले लेना, ठीक है ना। और उस आंवले को दान करना, कम से कम 5 लोगों को जरूर देना, ज़्यादा से ज़्यादा आपकी इच्छा है, लेकिन कम से कम 5 लोगों को आंवले का दान ज़रूर करना चाहिए, अगर आपको ये चाहिए कि आपके घर में कभी कोई बीमार ना पड़े। पहला काम कर लेना। और दूसरा काम जो मैं आपको, आपको बता रहा हूं, वो दूसरा काम ये करना है कि घर से कुछ ना कुछ बना के ले जाना, चाहे खीर बना लो, पूरी बना लो, सब्जी बना लो, कुछ इसमें देखो कोई रोक टोक नहीं है कि यही बनना चाहिए, आप कुछ भी बना सकते हो और उसको लेकर के जाना। आंवले पेड़ के नीचे अगर भोजन कर लेते हो या करा देते हो घर परिवार के लोगों को, बाहरी लोगों को, तो इससे भी घर में बीमारी नहीं आती। इस चीज़ का ध्यान, दो काम ज़रूर कर लेना, बाकी कोई काम करो ना करो। अब बात करते हैं, थोड़ा सा इसमें जोड़ देते हैं कि जैसे आप मान लो इस उपाय को किसी और के लिए कर रहे हो तो 11 बार घुमाओगे, लेकिन अगर मान लो यह उपाय आप खुद के लिए कर रहे हो, खुद बीमार हो, तो 7 बार घुमाएंगे। डायरेक्शन ध्यान रखना, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जिस दिशा में घड़ी घूमती है। मेरी बात आई क्या समझ में? तो करना जरूर है।
दो उपाय आपको समझ में आ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं अब इस वीडियो के हम लोग अपने तीसरे उपाय की तरफ। यह उपाय आपके डिमांड, आपने कहा तो मैं बना रहा हूं, वरना मैं बनाता नहीं। दो काफ़ी लोग परेशान थे कि भैया आपने सब कुछ बता दिया बट परिक्रमा वाला जो उपाय था उसको नहीं समझाया। तो इस वीडियो में हम लोग परिक्रमा के उपाय को समझेंगे, ठीक है ना। इसके लिए आपको लेना होगा इस तरीके से, क्या लोगे, आपके पास में मौली होगा, लक्षा होगा, धागा होगा, उसको लेना। लेकिन उससे पहले एक छोटा सा काम करो, जल्दी से वीडियो को लाइक करेंगे और मेरे जितने भी भाई बहन आवाज़ आज मेरी पहली बार सुन रहे हैं इस चैनल पे, तो जल्दी से करिएगा चैनल को सब्सक्राइब, है ना। यहाँ पे आपको ये जो धागा दिख रहा है ना, बहुत सारे जगहों पे इस धागे को कच्चा सूत बोला जाता है, बहुत सारे जगहों पे इस धागे को क्या बोला जाता है, मौली कलावा भी बोला जाता है। तो आप मौली कलावा लेना, इस मौली को या फिर आप इस कल, इसे कलावा कह दो। इसके फ़ायदे ये हैं कि जैसे मान लीजिए कि आप क-, बहुत दिन से प्रयत्न कर रहे हो किसी भी चीज़ को लेकर के, चाहे शादी को लेकर के, चाहे अपनी नौकरी को लेकर के, चाहे अपने घर परिवार को लेकर के, लेकिन आपको उस चीज़ में सफलता नहीं मिल पा रही है, तो आपको क्या करना है, ऐसे लेना और इसको लेकर के चले जाना कहाँ पे, आंवले पेड़ की जड़ पे, ठीक है ना। सबसे पहले मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, आप वहाँ पे पहुँचना नौवीं तिथि को शाम के टाइम पे, प्रदोष काल के बाद में पहुँचना। यहाँ पे कोई एक टहनी चूज कर लो पहले कि यही टहनी है और उस टहनी को याद रखना। उस टहनी के ऊपर आपको क्या करना है, उस कच्चे सूत को ज़्यादा मात्रा में लपेट देना। लपेटने के बाद में अब आपको करनी है आंवले पेड़ की परिक्रमा। परिक्रमा बहुत ज़रूरी है, चाहे आप इस उपाय को सुबह कर रहे हो तो भी परिक्रमा करोगे, शाम को कर रहे हो तो भी परिक्रमा करोगे। अगर आप कम से कम तो सात परिक्रमा लगानी ही लगानी है। कौन सी दिशा में लगाया जाता है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन। कहने का मतलब क्या है, जिस दिशा में जो आपकी घड़ी चलती है ना टिक टिक करके, उसी दिशा में आपको क्या करना है, परिक्रमा लगाना चाहिए आंवले पेड़ की। कम से कम सात, ज़्यादा से ज़्यादा आपकी इच्छा है। बहुत सारे लोग 108 बार घूमते हैं, लेकिन मैं आपको सलाह नहीं दूंगा। अगर आपकी तबीयत ठीक रहती है, आप स्वस्थ हो, तो आप 108 बार नहीं 1008 बार घूम लो, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर आपकी तबीयत खराब रहती है, आपको कोई बीमारी है, तो सात बार से ज़्यादा मत घूमना, ठीक है ना। घूमने के बाद में फिर आप अपने घर चले जाना। अगले दिन पड़ेगी दसवीं तिथि। दसवीं तिथि को जो डंडी में, जो डाली में, जो टहनी में आपने कच्चे सूत को लपेटा था, उसको निकाल करके घर पे रख लेना। और जब भी आपके घर का कोई भी व्यक्ति घर से बाहर जाएगा, उसके हाथों में उस कलावा को बांध देना। इससे भगवान हरि उसकी रक्षा करेंगे और जिस काम के लिए वो जा रहा है उस काम में उसे सफलता ज़रूर मिलेगी, ठीक है ना। चलो अब हम लोग यहाँ पे आखिरी एक बात को समझ लेते हैं जो कि हमारा चौथा उपाय है। यह कोई उपाय नहीं है, यह काम आपको करना ही करना है। आप चाहे स्नान करके गए हो तो भी करना है, स्नान नहीं किया है तो भी करना है, बच्चे हो तो भी करना है, बूढ़े हो तो भी करना है, लड़की हो तो भी करना है, शादी हुई है तो भी करना, नहीं हुई तो भी, मतलब कहने का मतलब है सभी को करना है, ठीक है ना। क्या करिएगा, आंवले पेड़ के नीचे जाओ, है ना। आंवले पेड़ के नीचे जाकर के सभी के पास में फ़ोन होगा, स्मार्टफोन होता है, सभी के फ़ोन में नेट है।
आपको क्या करना है, गूगल ओपन करना है। जैसे मेरे फ़ोन में देखो गूगल ओपन है। अब इस गूगल के हमने क्या रखा है, सर्च में लिख रखा है कनक धारा स्रोत। मैं जूम कर रहा हूं ताकि आप समझ पाओ क्या लिखा है यहाँ पे। मैंने लिख रखा है कनक धारा स्रोत। तो आपको क्या करना है, ऐसे ही सर्च कर लेना। मन हो हिंदी में सर्च करो, मन है अंग्रेजी में, कनक धारा स्रोत हिंदी में सर्च करोगे तो आपको कुछ इस प्रकार से बहुत सारी वेबसाइट खुलेंगी और उनमें से कोई भी एक चूज कर लो। हिंदी उसमें संस्कृत में आएगा, आप संस्कृत और हिंदी दोनों को मिक्स कर सकते हो या फिर सिर्फ हिंदी वाला भी पढ़ सकते हो। यहाँ पे पढ़ना कुछ ऐसे लिखा रहता है संस्कृत में और कुछ उसका अर्थ ऐसे लिखा होता है हिंदी में। मन हो संस्कृत में पढ़ लो, मन हो हिंदी में, दोनों मत पढ़ना, कोई एक ही पढ़ना, चाहे संस्कृत वाला हिंदी वाला। जो भी व्यक्ति शाम के टाइम पे साढ़े पाँच बजे से लेकर के और सात पैंतालीस के बीच में आंवला नवमी के दिन कनक धारा स्रोत का पाठ कर लेता है, उनके घर में कभी पैसों की कमी नहीं होती, साल भर मां लक्ष्मी का वास उनके घर में बना होता है। तो करना जरूर है। कुछ सात आठ या नौ ऐसे करके कुछ श्लोक है, मुझे थोड़ा ध्यान नहीं आ रहा है, बट पढ़ सारे लेना, ठीक है ना। तो मैंने कोशिश की है आप सभी को हर एक चीज़ों को बहुत ही अच्छे से समझाने की। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, कुछ पूछना है नहीं समझ में आया बिल्कुल टेंशन ना लें, नीचे कमेंट सेक्शन में पूछिएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा रिप्लाई करने की। और मेरे जितने भी भाई बहन आवाज़ आज मेरी पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।